नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का JCECE exam hub YouTube channel पे। दोस्तों, कभी ना कभी आपने ज़रूर ये फार्मूला अपनाया होगा कि आप क्रोम पे जाते होंगे और आप सर्च करते होंगे झारखंड Agriculture डेट 2024, आपको फिर ऐसा ही आर्टिकल देखने के लिए मिलता होगा 20 जुलाई, 23 जुलाई, 25 जुलाई। कभी-कभी तो ये भी देखने के लिए मिला कि 1 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन हुआ क्या नहीं, क्योंकि दोस्तों ये सब कुछ स्ट्रेटजी होता है वेबसाइट्स का पैसा कमाने का। जब आप ऐसे आर्टिकल खोलेंगे तो ये जो आर्टिकल है वह करियर 360 के द्वारा रिलीज़ किया गया है। उन्होंने ऐसा यहाँ पर बहुत सारा इन्फॉर्मेशन लिखा कि कितने तारीख से स्टार्ट होगा, क्या होगा, और बहुत सारे चीज़ इसमें इन्फॉर्मेशन दिया गया है। इसमें बताया गया कि 18 जुलाई से आपको जो काउंसलिंग है वह स्टार्ट हो जाएगा, 20 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है दोस्तों। होता ये है कि वेबसाइट के बगल में कुछ और लिंक दिए होते हैं, एमिटी यूनिवर्सिटी का, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटीज़ का, ताकि आप एडवर्टाइजमेंट देखें और जो सारा पैसा है उन्हें वेबसाइट वालों को मिलता जाए। अगर आप उनका वेबसाइट सर्च करेंगे नहीं, उन्हें आप विजिट करेंगे नहीं, तो फिर पैसा कैसे कमाएंगे वो। इसलिए वो करते हैं मिसलीड, यानी कि बस वो प्रिडिक्ट कर देते हैं कि हाँ 20-22 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है, वरना फिर उनका कमाई का जरिया कैसे रहेगा। दोस्तों आपको करना क्या चाहिए, सबसे बेस्ट मेथड ताकि आपको सटीक जानकारी मिल पाए कि काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगा या फिर कैसे काउंसलिंग करना है। इसके लिए जो हम लोग यूट्यूब चैनल वाले हैं, यानी कि आप हमसे गाइडेंस ले सकते हैं। जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं जो कि आपको गाइड करते हैं पर्सनली, मैं ये नहीं कह रहा सिर्फ आप मुझे ही फॉलो करें, और भी यूट्यूबर्स हैं जो कि गाइड करते हैं आपको, वो भी सटीक जानकारी देते हैं कि कितने तारीख से स्टार्ट होगा, कब काउंसलिंग करना चाहिए, कब काउंसलिंग कैसे कैसे काउंसलिंग करना चाहिए, वो सभी कुछ है, आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। तो सिंपली आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं, वहाँ पर भी आपको सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो मिलता रहेगा। इस वीडियो में हम पूरे डिटेल में जानेंगे कि जो Agriculture काउंसलिंग है वह आखिर लेट क्यों हो रहा है और कब तक चांसेस हैं कि काउंसलिंग जो है वह स्टार्ट होगा। दोस्तों 13 फरवरी 2024 को एक डेट रिलीज़ होता है, एक नोटिफिकेशन कि जो आपका एग्ज़ाम है Jharkhand combined agriculture, veterinary and different allied courses का, वो होगा आपका 28 अप्रैल को एग्ज़ाम। 1 अप्रैल से फॉर्म फिलिंग डेट स्टार्ट हो गया। अब दोस्तों होता यह है कि 28 अप्रैल 2024 को जो एग्ज़ाम हुआ था उस पर एक और नोटिफिकेशन आता है कि 18 मई को जो है आपका रिजल्ट रैंक वाइज रिलीज हो जाएगा, बट होता 19 मई को है। दोस्तों उसके बाद होता यह है कि काउंसलिंग में फिर लगातार डिले होने लगता है। 19 मई से लोग 19 जून तक तो वेट कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद जो 19 जून से वेट करना होता है वो स्टूडेंट्स के लिए और पेरेंट्स के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। होता यह है कि एक महीने तक अंतर हम मान सकते हैं कि अट्ठा उन्नीस मई को जो है रिजल्ट रिलीज हुआ है तो 19 जून तक हो सकता है कि काउंसलिंग स्टार्ट हो जाए, बट ऐसा होता नहीं है। लेकिन क्या रीज़न है कि ऐसा नहीं होता है? तो इसका रीज़न है कि जो टेंडर निकलता है वो निकलता है आपका काउंसलिंग के लिए, यानी कि पिछले सालों में जो, जो भी कंपनी काउंसलिंग करती थी उससे टेंडर जो है, कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कैंसिल किया जाता है और एक टेंडर निकाला जाता है, यानी कि एक नोटिस निकाला जाता है कि कोई कंपनी जो अपने तरफ से टेंडर लेना चाहे या कॉन्ट्रैक्ट या ठेका लेना चाहे ताकि स्टूडेंट्स का काउंसलिंग हो सके। अब इसमें क्या है, इसमें बताया जाता है कि 25 जून से टेंडर जो लेना चाहते हैं कंपनी आते हैं। हालांकि इस टेंडर को फिर कैंसिल कर दिया गया और दूसरी बार फिर से टेंडर का एक नोटिस निकला जिसमें बताया गया कि 2 जुलाई को टेंडर के लिए अप्लाई कर सकते हैं जिन भी कंपनी को अप्लाई करना है, क्योंकि जब तक कोई कंपनी टेंडर लेगी नहीं तब तक आपका जो डेट है वो काउंसलिंग का आएगा नहीं, क्योंकि काउंसलिंग होगा नहीं। तो दोस्तों फाइनली खुशखबरी ये है कि एक सप्ताह पहले जो काउंसलिंग का टेंडर है वो अलॉट हो चुका है कंपनी को और डिफरेंट कोर्सेज का जो काउंसलिंग है वह स्टार्ट हो चुका है। हम आगे देखते हैं। इसमें सबसे पहले आप देखिए ये जो नोटिस, ये जो नोटिस आपको दिख रहा है यह है इंजीनियरिंग एडमिशन के लिए। इसमें जो है 23 जुलाई से आपका जो काउंसलिंग है वह स्टार्ट हो रहा है। पॉलीटेक्निक की बात करूँ तो 22 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। अगर मैं बात करूं डिप्लोमा लेटरल एंट्री की तो ये 24 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। आगे बढ़े और B Ed, M Ed, B P E D, M P E D, तो डिफरेंट कोर्सेज का जो काउंसलिंग है वह स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों इससे हमें साफ पता चलता है जो काउंसलिंग है वह अब Agriculture का स्टार्ट हो जाएगा।